सोच समझ के बढ़ाना कदम, यहाँ हर रास्ता अपना नहीं होता। भरोसा भी करना तो सोच समझ के, यहाँ हर रिश्ता अपना नहीं होता। जो खुद ही लड़ते हैं और खुद ही माफ़ी मांगते हैं, वही हमारे सच्चे साथी होते हैं। मुसीबत में साथ देने जो आते हैं, वो आपके कुछ लगते हैं इसलिए नहीं, बल्कि वो आपको अपना मानते हैं इसलिए। सच्चे इंसान को झूठ का पता हो ना हो, मगर झूठे इंसान को सच का पता ज़रूर होता है। सच को जीतना तब मुश्किल हो जाता है जब झूठ जिद पे अड़ जाता है। झूठ चाहे कितना भी चालाक क्यों ना हो, उसका अंत ऊपर वाले ने तय किया होता है। जो लोग जितने अच्छे होते हैं, चालाक लोग उनका उतना ही फायदा उठाते हैं। दूसरों को जलाने वालों को ये क्यों नहीं याद रहता कि एक दिन उनको भी राख होना है। जो वक्त पर समझ जाता है वो वक्त से नहीं हारता। एक बार सच्चे दिल से की गई कोशिश कई नाकाम कोशिशों पर भारी पड़ जाती है। जीवन का सबसे कठिन समय जब जीना हो जाए असहाय। वक्त रहते न संभाला खुद को तो मुश्किल होगा मिटाना दुख को। वक्त भी उसी को साथ देता है जो वक्त के साथ चलता है। दुनिया में जितने भी सफल व्यक्ति है वो कई बार हार के ही सफल बने हैं, क्योंकि लोगों ने और परिस्थितियों ने उन्हें कई बार हराया, मगर उन्होंने खुद को कभी नहीं हराया। जीवन की हर तकलीफ आपको अगला संघर्ष झेलने की ताकत देती है। भगवान ने दर्द की तो कोई सीमा तय नहीं की, मगर सहने की हद ज़रूर निश्चित की है। दर्द भी सहने वालों का ही साथी बनता है। जिसकी कोई निश्चितता नहीं है उसका नाम ही जिंदगी है, और जो पूरी तरह से निश्चित है उसका नाम मौत है। आप चाहे कितने भी अच्छे इंसान क्यों ना हो, आप किसी न किसी के लिए बुरे ज़रूर होते हो। शिकायतें तो सबको हमसे ही है, क्या करें, हम इतने अच्छे जो है। लोग शिकायतें भी उसी से करते हैं जो उनके सामने हमेशा झुकता है। हमसे ऊंची आवाज़ में बात करने वालों ने गलतफहमी पाल रखी है कि हम उनसे नज़रें नहीं मिलाते, मगर सच तो ये है कि हम उन्हें नज़रअंदाज करते हैं। नज़रअंदाज करना ही अच्छा है। उन लोगों के सामने क्यों अपना खून खौलाना जिनका घमंड बोलता है वो खुद नहीं। जो लोग कहते हैं कि खूबसूरत दिल वाला ही सुंदर होता है, असल में वही लोग खूबसूरत चेहरे की तलाश में होते हैं। कौन जाने किसके नसीब में क्या लिखा है, नसीब का लिखा किसने पढ़ा है। हम तो सिर्फ कर्तव्य को नाप सकते हैं, बाकी फल तो भगवान ही दे सकते हैं। कौन कहता है कि इंसान अपनी किस्मत खुद लिखता है? अगर ये सच है तो किस्मत में दर्द कौन लिखता है? वही कुछ अनोखा करता है जो अकेला चलता है, बाकी तो दुनिया की भूल भुलैया में ही उलझे रहते हैं। कोई भी यहाँ हमेशा के लिए साथ देने वाला नहीं है। जीवन में आगे बढ़ना है तो अकेले ही चलना सीख लो। जब तक जिंदा है तब तक लोग कमियां निकालते हैं, मरने के बाद न जाने इतनी अच्छाइयाँ कहाँ से ढूंढ लाते हैं।
अनुभव की भट्टी में जो तपते हैं, दुनिया के बाजार में वही सिक्के चलते हैं। इतना सोचने की ज़रूरत नहीं है कि लोग ऐसा क्यों बर्ताव करते हैं। लोगों की तो आदत होती है सामने सलाम और पीठ पीछे बदनाम करने की। क्यों घबराना है पगले सफ़र के रुकावटों को देखकर, कर तू सामना मुश्किलों का डटकर, मिलेगी मंजिल एक दिन तुझे तेरे ही चौखट पर। जिंदगी के मैदान में रोज़ उतरना पड़ता है, खुद ही कृष्ण और खुद ही अर्जुन बनना पड़ता है। रोज़ अपना ही सारथी बनकर जीवन की महाभारत को लड़ना पड़ता है। गुजर जाएगा ये दौर भी, ज़रा इत्मीनान तो रख, जब खुशियाँ ही नहीं ठहरी तो गम क्या ठहरेगा। ज़्यादा धैर्य भी मत रखना, बल्कि खुद से पूछना शुरू करो कि जो काम आप दस महीने में पूरा कर सकते हो वो छः महीने में कैसे पूरा किया जाए, और उसके लिए मेहनत करना शुरू करो। आप भले ही असफल हो जाओगे, लेकिन आप उस व्यक्ति से हमेशा आगे रहोगे जिन्होंने शुरुआत ही नहीं की। ये कभी मत कहो कि मैं इसे नहीं कर सकता, बल्कि ये कहो कि मैं इसे कैसे कर सकता हूँ। लोग जब पूछते हैं कि आप क्या काम करते हैं, तो असल में वो हिसाब लगा रहे होते हैं कि आपको कितनी इज्जत देनी है। पानी मिट्टी के बर्तन में रखो या चांदी के बर्तन में, उसकी शीतलता बर्तन के सुंदरता पर निर्भर नहीं करती। उसी प्रकार बुद्धि की सुंदरता शरीर की सुंदरता पर निर्भर नहीं करती। अपनी अच्छाई पर इतना भरोसा रखो कि जो भी तुम्हें खोएगा एक दिन ज़रूर रोएगा। ज़रूरी नहीं कि कुछ तोड़ने के लिए पत्थर ही मारा जाए, लहजा बदल कर बोलने से भी बहुत कुछ टूट जाता है। बिन धागे की सुई सी बन गई है ज़िंदगी, सिलती कुछ भी नहीं, बस चुभती चली जा रही है।